Good evening friends, welcome back to my YouTube channel shital technical studio. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है what is the structure of sun. तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सन की स्ट्रक्चर कैसी है। नो, हम सभी पीपल हर दिन, हर सुबह, हर दोपहर को सन को देखते हैं। तो सन के जिस पार्ट को हम, हमें जो दिखाई देता है उसका नाम क्या है, तो ये सभी मैं इस वीडियो में बताऊंगी। उसके अंदर की लेयर्स के क्या नाम है, सब कुछ। ओके, तो आइए चलिए देखते हैं। देखिए ये है स्ट्रक्चर ऑफ द सन। तो सन के सेंटर में जो पार्ट होता है उसे हम कहते हैं कोर। तो सब सन के सेंटर में जो होता है वो होता है कोर। कोर के बाद में और एक लेयर आती है जिसका नाम है रेडिएटिव जोन। रेडिएटिव जोन के बाद और एक लेयर आती है उसका नाम है कन्वेक्टिव जोन। कन्वेक्टिव जोन के बाद जो लेयर आती है उसका नाम है फोटोस्फीयर। और देखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, यही वो पार्ट है जो हमें दिखाई देता है अर्थ से, तो उसी पार्ट का नाम है फोटोस्फीयर। ओके, सो फोटोस्फीयर के बाद की जो लेयर आती है उसे हम कहते हैं लोअर क्रोमोस्फीयर। लोअर क्रोमोस्फीयर के बाद की जो लेयर आती है उसे कहते हैं अपर क्रोमोस्फीयर। और अपर क्रोमोस्फीयर के बाद की जो लेयर आती है उसे हम कहते हैं कोरोना। तो हमने क्या समझा कि स्ट्रक्चर ऑफ द सन क्या है, सन की स्ट्रक्चर कैसी है। सबसे पहले कोर है, कोर के बाद में रेडिएटिव जोन है, रेडिएटिव जोन के बाद कन्वेक्टिव जोन है, कन्वेक्टिव जोन के बाद फोटोस्फीयर है जो हम अपने अर्थ से देखते हैं, वही वाला पार्ट है। देन है लोअर क्रोमोस्फीयर, देन है अपर क्रोमोस्फीयर, देन है कोरोना। तो अब देखते हैं कि इनका यूज क्या है, ठीक है। तो कोर में ही क्या होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होती है, ठीक है। ये देखते हैं, सबसे पहले कोर है तो where nuclear fusion occurs. Nuclear fusion कहाँ होती है, कोर में होती है। देन आता है रेडिएशन जोन, देन आता है कन्वेक्शन जोन, देन आता है photosphere, the layer, the lower atmosphere and what we see. Then आता है क्रो-, क्रोमोस्फीयर आता है, orange red layer of atmosphere thousands of mile thick. Then आता है corona, upper most part of the atmosphere millions of miles thick. तो ये थी स्ट्रक्चर ऑफ द सन। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया हो कि सन की स्ट्रक्चर कैसी है, corona, radiative zone, convective zone, photosphere, lower, uh, chromosphere, upper chromosphere and then corona.